और देखे जालोर से बड़ी खबर है जवाई नदी में बस गिरी बस सवार पांच लोग गंभी रूप से घायल बताये जा रहे हैं बस में सवार थे कुल 20 यातरी और नीजी बस अचानख नदी में गिरी मौके पर हरकम मच्चा जालोर से बड़ी खबर आपको बता दे जवाई नदी में बस गिरने से बड़ा हाथसा हुआ और यहाँ पर बस में कई लोग सवार थे बस में पांच लोग गंभी रूप से घायल बताये जा रहे हैं बड़ी खबर आपको बता दे बस में कुल बीस यात्री सवार थे जिन में से पांच लोगों को गंभीर छोटे आई हैं पांच लोग गंभीर उटसे घायल बताये जा रहे हैं और नीजी बस अचानख नदी में जागिरी और मौके पर लोगों की भीर जमा हुई दे कि किस तरीके से बस में जाकर रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है और यात्रियों को बाहर निकाला जा रहा है और आसपास के लाकों में हरकम मच गया बस का ये हादसा जहां पर देखिए घायलों को अस्पताल पहुँचाया जा रहा है बस में कुल वीस यातरी सवार थे जिसमें से पांच लोग गंभीर घायल बताय जा रहे हैं और यहाँ पर मौके पर तमाम अमिलिन्स और पुलिस जापता मौजूद और सारी सेवाएं यहाँ पर पहुंची और घायलों को बस से रेस्क्यू करकर बाहर निकाला गया और अब उन्हें अस्पताल पहुंचाया जा रहा है और देखे सच बेधड़क सबसे पहले आपको यह खबर बता रहा है बस में सवार करीब बीस लोगों में से पांच लोग गंभीर रूप से घायल है नदी में बस गिरने से बड़ा हाथसा जवाई नदी में बस यह गिरी है और यहाँ पर पांच लोग कंभीर रूप से घायल बताया जा रहा है बस में सवार करीबन 20 लोग थे और ये हादसा हुआ बस जो है जवाई नदी में जागिरी और यहाँ पर देखिए तस्वीर हादसे की जहाँ पर आसपास के लोगों ने मौके पर पहुँचकर समय से पहुँचकर लोगों को रेस्क्यू किया और यहाँ पर पुलिस जापता म है आपको जहां पर देखिए बस जो है वो नदी में गिरी और नदी में गिरने से हरकम पचाए तो आपको एक खबर बताई हमने जहां पर देखिए जवाई नदी में बस गिरने से पांच लोग गंभी रूप से घायल हो गए तुरंत पुलिस की टीम और मेडिकल टीम और तमाम सिवाई मौके पर पहुची और घायलों को गिरी हुई बस से जो घायल लोग थे जो यातरी ज जहां वा एतना बड़ा अड़ा और उसके बाद रोल्बा की हालत क्या वताही जारे है क्या चा सिर्डीग को ने? जवाई की जो नदी है नदी को उपर पुलिया के जो फ़ड़क है उपर उसमें बट बड़े गड़्डे हैं उन गड़्डों को ही बस बचाने के चक्कर में ड्राइबर ने इजर उतर सोई ती गाड़ी चरिया आज़ वेलेंस होते ही बस ती नीचे पुलिया के नीचे करी उसमें से बीज से पस्सी यात्री दिरीटी इसमें से अगए का सीजा ऊद करकर तब ही यात्यों को बारिष के दौरान जिसके बड़े-बड़े गच्टे हैं उन गच्टों को बरवाने काम नी करदा और कहीं एक आज्टा ये देखने को मिला है ऐसे में हो सकता है कभी भी और भी बड़ा आता हो सकता है आज पास लोगों गंबी रूप में गायल है हाला कि यह अजी खबर है क अबी तक इसमें कोई हतात नहीं हुआ धायल है ठूट फाट है लेकिन या अगर इसमें कोई आजमी मत था अगर कोई ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता तो काई ने बड़ा सवाल खड़ा हो सकता था पंगासन के उपर जी कॉल को शुक्रिया आपका गबलू त कुर के लिए